आज हम जानेंगे एथिलेटिक्स के बारे में एथिलेटिक्स में बहुत सारे इविंट्स होते हैं और हम इन्हें बहतर जानने के लिए ट्रैक और फिल्ड इविंट्स की श्रेणी में बाढ़ सकते हैं आईए सबसे पहले track events के बारे में जानते हैं Running events में sprints, middle और long distance running खास होते हैं 3000 flat और steeplechairs, long distance 5000 meter, 10,000 meter, marathon, race walking, sprint racing Track events में standard track 400 meters oval अंडे के आकार का होता है जिसमें 2 straight line और 2 curves होते हैं International events में 8 lanes होती हैं और हर एक की width 1.22 meters होनी जरूरी है Sprint event crouch, sitting और start command से शुरू होते हैं खिलाडी gunfire पर race शुरू करते हैं जिसके command इस तरह से होती है On your marks, set, gunfire Sprint races में stagger method यूज होता है Race में वो जीता है जो सबसे कम समय में race पूरी करता है खिलाडी को इस बात का खयाल रखना चाहिए कि वो अपने lane में ही भागे Lane change और lane cutting ना हो और foul start ना हो वरना वो निलंबित किया जा सकता है आजकल track में होने वाले प्रत्येक event के खिलाडी spikes पहन कर भागते हैं अभ्यास के समय जूते और spikes दोनों का प्रयोग करते हैं समय समय पर तो आईए अब हम race के champions बनते हैं middle distance racing main event 800 meter, 1500 meters, 3000 flat और steeple chase middle distance running में standing start और curve start होता है इसमें start command ऐसे होता है on your marks और फिर gunfire जिसके बाद खिलाडी भागना शुरू करते हैं खिलाडी अपनी सुविधा के अनुसार race आरंब होने के बाद प्रत्हम lane में आ सकते हैं middle distance racing events में खिलाडी right side से ही overtake कर सकते हैं inner lane से overtake करने पर foul माना जाता है इन race में एक साथ maximum 16 खिलाडी भागते हैं अगर ज्यादा हो तो heats यानी qualifiers होते हैं 800 meter की race में half stagger दिया जाने लगा है long distance में 5000, 10,000, marathon और race walking events होते हैं इनका start भी standing होता है middle distance की तरह long distance running के rules भी middle distance running की तरह होते हैं marathon events full marathon और half marathon इसमें जो runner सबसे कम समय में distance कवर करने में सफल रहता है वो विजेता माना जाता है marathon running road पर होती है और इसमें अगर कोई खिलाडी किसी अन्य खिलाडी को गलत तरीके से रोकने या रुकावट डालने का प्रयास करता है तो उस खिलाडी को foul का सामना करना पड़ सकता है race walking इसमें 3 categories होती हैं अंडर 16 के लिए 5 km, अंडर 20 के लिए 10 km, senior category में 20 और 50 km इस even के कुछ खास नियम होते हैं जैसे वोक करते हुए खिलाडी का एक पाउ हमेशा जमीन पर टिका होना चाहिए और खिलाडी का जो पाउ जमीन पर होता है उसका नी हमेशा स्ट्रेट रहना चाहिए जमीन पर एक पाउ का कॉंटाक्ट न रहने पर नी बेंड होने पर रनिंग या जम्पिंग करने पर फाउल हो सकता है तीन वानिंग के बाद रेफरी के द्वारा खिलाडी रेस से बाहर किया जाता है